वत्स संसार में किसी जीव का किसी जीव से संबंध नहीं होता, वो कल्पित होता है। ऐसे समझो जैसे बरसाती नदी में बहुत से कूड़ा कचरा बहते बहते एक जगह इकट्ठे हो जाते हैं और फिर जोर की धार की थपेड़ लगती है तो फिर वो विलग हो जाते हैं और फिर बहते बहते एक कूड़ा और किसी कूड़े के साथ जाके मिल जाता है और फिर लहर की थपेड़ लगती है तो वो कूड़ा और वो दूसरे अन्य किसी कूड़े के साथ मिल जाता है। तो किसी का किसी से संबंध नहीं रहता। बस ये प्रारब्ध ही उनका होता है जो एक दूसरे से बिछुड़ाता रहता, मिलाता रहता है। इसलिए किसी से मोह नहीं होना चाहिए। किसी भी वस्तु से, व्यक्ति से मोह नहीं करके उनका आवश्यकतानुसार उपयोग तो हो सकता है, लेकिन उनका उपभोग नहीं करना चाहिए, अर्थात उनसे मोह नहीं करना चाहिए। हाँ, उन जीवों का केवल आत्मा रूप में परमात्मा के साथ संपर्क रहता है, क्योंकि आत्मा और परमात्मा का अंश और अंशी का संबंध है। इस दृष्टि से वो एक ही होते हैं। भगवत इच्छा से अलग-अलग दिखलाई पड़ते हैं। आत्मरूप में एक होते हैं, शरीर की दृष्टि से बिल्कुल ही भिन्न होते हैं। इसलिए आत्मरूप में एकत्व है और देह दृष्टि से एकत्व असंभव है। मोह देह का ही होता है, आत्मा का मोह नहीं होता, ज्ञान होता है। इसलिए ज्ञान पूर्वक एकत्व की दृष्टि रखनी चाहिए, मोह नहीं करना चाहिए। ज्ञान की दृष्टि से एकत्व सभी मोह को काटने वाला होता है। वृंदावन बिहारी लाल की जय। राधे राधे।